नमस्कार दोस्तों जय हिंद वंदे मात्राम एक बार फिट से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इक्साम्टरगी में Management of Groups with High Support Need Dear Special Education Second Year का पहला यूट आपको देखने को मिलेगा और यह भया Second Year का आपका बार्वा पेपर है 12th पेपर है यानि कि आपका लास्ट पेपर इस साल का जो कि आपका 18 तारीक को हो जाएगा बात कर लेते भाई Unit 1 की तो उच्छ समर्थन आवशक्ता वाले बच्चों की यहाँ पर बात कर रहा है और गंभीर दिव्यांता वाले बच्चों की बात कर रहा है हम कहते भाई उच्छ समर्थन आवशक्ता वाले बच्चे कौन होंगे तो कहेंगे ऐसे बच्चे जिनको बहुत ज़्यादा समर्थन की आवशक्ता होगी यानि कि जिनको हम बहुत ज़्यादा समर्थन दे जिससे कि वो सीख सकें और फिर भी हम उनको समर्थन दे कि वो भूल भी जाते हैं फिर भी हम उनको सिखाएं और भया उनको हम क्या करें एक सौतंतर जीवन आपन दिला सके महत्यपूर कह सकते हैं कि ये आपकी आवशकताओं का मतलब उन रख्तियों से है जिन्हें अपने दैनिक जीवन में महत्यपूर मात्रा में सहायता और देखभाल के आवशकता होती है गंभीर दिव्यांता का तात पर उन विगलांताओं से है जो व्यक्ति की कारेशंता को अत्यदिक प्रभावी करता है जिससे उसे स्वतंत रूप से जीवन आपन करने में कटना ही होती है बात करते हैं उच्छे समर्थन की तो कहते हैं सहायता की जरूरत होती है तो इनको खाना खाने में, कपड़े पहनने में, इस्तान करने में, चलने फिटने में इनको बहुत ज़्यादा सहायता की ज़रूत होती है जब सहायता की ज़रूत होगी तो इनको हम क्या करेंगे नियमेच चिकिस्सा दिलवाएंगे जो भी इनकी कम्या होंगी हम इनको clinical देखभाल करवाएंगे चिकित्स्सा की देखभाल करवाएंगे सौास्तेमाओं की देखभाल करवाएंगे और भजा इनके लिए हम सहाईध उपकरन के लिए भी arrangement करेंगे विल्चेर हुआ, ऑक्सिजन टेंक हुआ, विसेस बिस्तर हुआ, संचार उकड़नों का उप्योग करना इसके बाद में गंभीर विकलांगता की जब बात करते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है चाहे वो आपका बौधिक दिव्यांगता हो, चाहे वो समवेदी दिव्यांगता हो, चाहे वो मिस्ति दिव्यांगता हो यानि की सरीर के, सबसे पहले हम सारी एक दिव्यांगता की बात करेंगे तो सरीर के किसी अंग्या आंगों की कारिशनता में गंभीर कमी यानि कि बिलकुल इतनी ज़्यादा कमी हो ना जिससे कि भहिया severe और profound की condition वहाँ पर आए तो वो आपकी गंभीरता जो आपके high support नीड वाले बच्चे होंगे हम उनको कह सकते हैं बौधिक दिव्यांगता में बिलकुल जिनका IQ लेवल 20 से 35 हो या भया 20 से भी कम हो तो वो दिव्यांगता वाले बच्चे आएंगे समवेदी दिव्यांगता सेंसरी वाले जिनमें द्रश्ट श्रव्य और इस पर्स करने में गंभीर दिव्यांगता हो फिर भी वो ना समझ पाते हो मिस्तिर दिव्यांगता में आपका सारीरिक दिव्यांगता और बौधिक दिव्यांगता दोनों एक साथ में ऐसी दिव्यांगता हैं जो हो दोनों एक साथ में सामिल हो और तब क्या होता है बच्चे की जो गंभीरता का इस्तर होता है वो बढ़ जाता है तो हम बात करते हैं समझ किये तो कहेंगे सहायता की आवशक्ता ऐसे वक्तियों को समाज में समामेशन के लिए विसेश सहायता और सेमाओं की आवशक्ता होती है इसके लिए सिक्षा और प्रसिक्षन देना बज्चों के विशेज सिक्षन विदियों और प्रसिक्षन कारिक्रमों की आवशक्ता देना परिवार और समदाय की भूमिका और की परिवार और सजसों के साथ में समर्थन और कानूनी अधिकार इनको देना इनके लिए जो भी र लोग कहते भाई इसमें क्या होता है पूरा सरीर जो है वो बच्चे का गंभीरता से ग्रसित होता है गंभीर बहुत इक दिव्यांगता की बात करें तो कहेंगे भाई डाउन जिंड्रोम और आउटिजम वाले बच्चे जो हैं इसमें क्या होता है समझने और समवात करने में दिक्कत होती है तो यह गंभीर बहुत इक दिव्यांगता वाले बच्चे इनको विसीश मदद की जरूरत होती है। काहेंगे भाई उच्छ समर्थन वाले जो बच्चे हैं इनकी आवशक्ताओं और गंभीर दिव्यांगताओं को सही पहचानना और उच्छी देख भाल करना विक्तियों की गुर्वत्ता में सुधार किया जा सकता है और इनके इस तरू को बढ़ाया जा सकता है और सम्मान जन किसी भी चीज की तो हम कहेंगे अगर इस्ट्रंथ की बात करें तो कहेंगे द्रनता और सहन जीलता इन विक्तियों में कठिन परिस्तियों का सामना करने में अध्वुच्छमता होती है इनकी देलिक चुनोतियों से निपटने की द्रनता उनके विक्तित्त को क्या करती है कि बात करते हैं तो समर्थन सपोर्ट नेटवर्क होता है यानि कि भाई परिवार दोस्त पेशेवर साहता जो कहते हैं कि मजबूत रूप से इन्हें आउशित्ता की देख भाल कराते हैं उनका समर्थन दिलाते हैं इनकी लिए गत्विदी उपलब यानिकी जो इनका परसनल चीज होती हैं जहां पर इनको जो आउसर मिल सकें चाहे वो सिक्षा के हों चाहे वो सीखने के नए उसर हों चाहे वो कला के हो इनमें क्या करते हैं अदोती सफलता प्राप्त करते हैं यह इनकी स्ट्रेंथ होती हैं इनको करा सकते हैं सहयों की भावना भी इनमें विक्सित क कर सकते हैं सभागता कर सकते हैं इशू क्या आता है मुद्दे क्या आते हैं आखिरकार क्यों इन में कमी होती है किसी भी चीज़ को करने की कहेंगे भाई लेक आप inclusion यानि कि समावेशन में कमी बच्चा अलगाओ महसूस करेगा जब समाज से बच्चा अलगाओ महसूस करेगा तो भया समावेशन में कमी आएगी सुविधाओं की कमी यानि की आवश्यक सुविधाओं जैसे रैम विशेश ट्वाइलेट और विशेश परिवाहान इनको नहीं मिल पाता लेकाफ फेकल्टीज देखने को मिलती है चाहे वो विद्याले में हो और चाहे हो हमारे आस पास की किसी सीबबनों भी कहीं पर जाना हो इन में अगर हम बात करें विद्थी दबाओं करना पड़ता है इन उसके कारण से इनमें जो है कहा सकते हैं कि भाई यह मुद्दे आते हैं इस उस आते हैं कहीं यह पिछड़ी रहते हैं चुनाथा इसका क्या होती ही क्या क्या इनकी आगे जो जीवन जीने की लिए क्या क्या चीज़ों की जरूरत उनोखती तो बट्टिक देल होती है सरल तरीके से हम इनको अच्छे तरीके से चीजों को सिखाएंगे जो भी कारेकरम सिखाएंगे उसमें अभी बुर्वत्वत्तक परक इनको सिख्षा देंगे सुनिस्चित करेंगे चुनोतीक पूणchat हम कम्म्मृइकशन करेंगे सन्चार भी हम बरावर रूप से करेंगे विशेश हो शकता है और इच्छाओं को इस पर रूप से यह बच्चे व्यक्त नहीं कर पाते तो भईया इनका हम communication skill भी है इसको भी बढ़ाने की कोसिस करेंगे और समाज की अधारना भी आपको देखने को में बात करें तो हम सबसे पहले बच्चे को क्या दिलाएंगे समावेशन दिलाएंगे जिसे की ऑफ़या समावेशन की सि working को विकास करेंगे जो भी बुन्यादी सिविध्हान को नहीं मिल पा रही है उनको हम दिलवाएंगे इनके लिए स्वास्त के लिए जो भी वेतर सुविधा है वो दिलवाएंगे वित्ती साहता सबसीटी दिलवाएंगे और सिक्षन प्रिसिक्षन का भी कारिक्रम जो है वो लागू किया जाएगा व्योसाइक प्रिसिक्षन कारिक्रम जो है इसको भी ब प्रदान किया सकेगा यह आपको यहां पर देखने को मिल सकता है 1.3 में हम लोग बात करते हैं जो हमारे उच्छी समर्थन वाले बच्चे हैं उन बच्चों के लिए जो भी व्यक्तिकत जरूरते हैं चाहे वो चाहे वो एडॉल्संस में हो या एडल्टूड में हो तो वो कैस होगा तब हम इनको कौन-कौन सी सहाइता है वो देंगे, नोग बात करते हैं सबसे पहले technical background ऐस्ता की, तो मैथमान का जलूर्चस्तों सहान क्शा कि बच्चे को सामेल करेंगे, सायक तक्षान हैं में में सामार्यक्षै अच्छा बच्चे को सामिल करके हम लोग adaptive devices का उप्योग करेंगे बच्चे के लिए जो भी सुविधाएं होंगी early intervention program की सुविधाएं आनि की सीग्र हस्तक्षेव कारिक्रम की सुविधाएं जैसे की therapy देना बच्चे को occupational therapy देना बच्चे को physiotherapy देना इसकी हम लोग सुरुआत करेंगे और बच्चे की हम लोग क्या करेंगे स्वास्त की देख भाल करेंगे बच्चे की नियमित जाच नियमित निगरानी की जाएगी और भया अवशकता के लिए जो भी networking है समर्थन का समू है इसमें सामिल करना बच्चे के लिए आवश्य कुप करन यानि की असिस्टिव डिवाइस सहाइब करन वेलचेर सुनने की सायता संचार उपकरन इसका उप्योब करना जब बच्चा दीरे दीरे बड़ा हुआ यानि कि बच्चा गया अपना किसोरा वस स्वास्तार जो भी कौसल कारिक्रम है यानि कि वेवसाइक प्रसिक्षन और जीवन कौसल का कारिक्रम इसमें स्वास्त और मानसिक स्वास्त की बात करें तो मनोवय ज्यानिक समर्थन यानि कि आत्म सुईक्रती और मानसिक स्वास्त सेवाओं को प्रावधान स्वास्त देख बाल यानि कि निमिचती किस्ता और विशीश जो भी सेवाः हैं इनको जारी करना और भाईया इनके लिए भया इनकी आयू के अनुसार सामाजी करण बच्चे का करना बच्चे के लिए खेल, कलब, सामाजी कतिविदियों में इनको भाग दिलवाना और भया इनके लिए स्वतंत्र कौसल जीवनियापन करवाना जिससे ये भया आत्म निर्भर बने और भया इनको प्रसिक्षन दिया जाए अब बच्चा हो जाएगा वयस क्यानि की एडल्ट हो जाएगा बच्चा जब एडल्ट हो जाएगा तो इसको रोजगार देने की आवशकता होगी जिससे की वो भया अपनी आजीविका को चला सके तो हम कहेंगे भाई इनको employment देंगे यानि कि रूजगार प्राप्त करने और बनाय रखने के लिए समर्थन व्योसाइक प्रसिक्षन में कौसल उन्नैन और व्योसाइक सिक्षा स्वास्त और कल्यान में कहेंगे भाई दिर्क कालिन चिकिस्ता सेवाई यानि कि हेल्थ केर के बात करेंगे निमित और विशेच सिक्षा सेवाउं की बात करेंगे मांसिक स्वास्त सेवाउं की बात करेंगे तना और प्रवंधन को मांसिक स्वास्त सेवाउं का प्रावधान इसके लिए इनको स्वतन्त जीवनियापन की बात करेंगे इंडिपेंडेंट लि इसमें आपका holistic approach भी आ जाएगा इसमें व्यक्तिकत केंद्रित योजना बनाई जाएगी, person-centered planning बनाई जाएगी, व्यक्तिकी छमता और आवशक्ताओं को देखते हुए उसके लिए योजना बनाई जाएगी, समुदाई और जो भी नीती समर्थान है, community and policy support जो बच्चे का व चाहे वो अपना यूँ आवस्था में हो, तो हम सभी जगापर क्या कर सकते हैं बच्चे को बहतर बना सकते हैं इन शभी चीजोग देखकर के, बहुं क्या सिक्षा देंगे, क्या उसको जिक्सा सवाय देंगे, इसके दोरा बच्चे का सत्तर्त विकास किया जा सकता है, हम लोग बात करते हैं लेवेल्स आप सपोर्ट IASSIDD तो हम कहते हैं भाई IASSIDD यानि की International Association for the Scientific Study of Educational and Developmental Disabilities ये इसका क्या होता है फुल फॉर्म होता है जो समर्थन आवशकता वाले बच्चों को चार तरीके से इसको वर्गी करत किया जाएगा पहली आपकी Limited यानि की सीमित्ता आइस्थाई, व्यापक और भेया सर्व व्यापी ये चार चीजे जो है वह आपको देखने को यहाँ पर मिलती है तो हम कहेंगे सीमिस समर्थन क्या होगा Limited सपोर्ट क्या होगा कहेंगे सीमिस समर्थन का तातपर समय बद्द और विशिष्ट गत्विदियों या जीवन के छेत्रों के लिए प्रदान किये जाने वाले समर्थन से विशिष्ट गत्विदियों और जीवन के लिए जो छेत्र हैं उनके प्रदान किये जाने वाले समर्थन से होगा इसमें रोजगार खुजने में साहे था स्कूल की अवधि में विशिष्ट सिख्षय हो जना है अवधि क्या होगी अल्पकालिन और विशिष्ट समयावधि तक और कुछ खास इस्तितियों और गतिविदियों की मदद करने की आवशक्ता आइस्थाई बच्चे को समर्थन दिया जाएगा इसक की मदद नहीं करनी है फुदाराण बीमारी के तौराण तनावपूर समय में नौकरी बदलने में ये सभी चीज़ों में समय-समय पर आउशक्ता होगी इसकी व्यापक समर्थन यानि की आपका व्यापक समर्थन क्या होगा धैयनिक जीवन जीवन और साहता देना और भया बच्चे को व्यक्ति को निरंतर और नियमिस साहता की आउशकता होगी सर्व्यापी समर्थन इसमें कहेंगे सर्व्यापी समर्थन में सभी छेत्रों में बच्चे को निरंतर समर्थन देना 24 घंटे बच्चे की देखभाल करना और रोजगत विदियों में बच्चे को बेतर बनना जीवन भर के लिए बच्चे को सरव्यापी समर्थन देना परवेशिव सपोर्ट देना इसमें हम कह सकते हैं समझ और अनप्रियोग में कहेंगे भाई सीमिस समर्थन बच्चे का करना जो कि बच्चे अगर मालीजिए सीमिस समर्थन में बच्चा गड़ित में कमजोर है तो उसके लिए हम लोग विस्षिशा हो सकता वली कक्षा है जो उसकी जरूरते उसको करेंगे आइससाई समर्थन में हम क्या करेंगे नौकदी के वदले क्या करेंगे इसके दौरान माग और प्रवंधन उच्छ समर्थन आवशकता वाले विक्तियों के जीवन और गुड़ोत्ता में क्या करता है महत्कुन सुधार लाता है बच्चे को आत्मिर्भ बनाएगा और समावेशी सीखने के लिए बच्चे को बढ़ावा देगा देन हम लोगा बात करते है युनिट बान पॉइंट फाइफ के लिए सममों के रिए सेवाएं या सेवा का मांदर्शन तो हम लोग क्या करेंगे इस पर हम लोग बात करते हैं बच्चे को हमें यहाँ पर देना है उच्छ समर्थन और जब हम उच्छ समर्थन बच्चे को देंगे तो भाई जो भी उसको हम लोग सेवाय देंगे उसमें बच्चा स्वतंद्र हो सके उसकी गुरुवत्ता बढ़ सके और सामाजिक सेवाय जो है वो बढ़ सके इसके लिए बच्चे को उमलोग क्या देंगे सिक्षा और प्रसिक्षण की सेवाय देने में हम बच्चे के लिए सबसे पहले क्या बनाते हैं इंडिविजुलाइज एजुकुशन प्रोग्राम बनाते हैं और उन्हें हम समावेसी सिक्षा में क्या करते हैं बेहतर करते हैं कि मुझ इधारा के कख्षाओं में सफायता और समाव विसी सिख्षा की विद्यों को बढ़ारें जो भी वैवसाइक कोसल और रोजगार के लिए बच्छी को तयार करेंगे और इसका प्रशिक्षन का JEFF इसमें स्वास स्वां यानिक हल्थ के एर सर्विसेज यानिक प्रात्मी शिख्षा बच्चे की निम्त जाच ओर देख भाल किया हो सकता बच्चे को फीजिवी थरपि और इन सभी चीजिशयों की हो पहतर बहाना इनके लिए भया आवास और जीवन यापन की योजना है उनकी सेमाओं को सामिल करना इससे क्या होता है इसमें क्या होगा जब भया समर्थित आवास बच्चे को मिलेगा बच्चा सोतंत्र होगा और भया सहता उसको मिल सकेगी इसके लिए जो भी आवास है उसकी वित्ती है, कानोनी सेवा है, सबसीटी मिले, अंदान मिले, और बच्चे को क्या मिल सके, बीमा और जो भी स्वासदेवभाल सेवा हैं, वो मिल सके, इसके लिए भया हम लोग AAC का उप्योग कर सकते हैं, और अर्गमेंटिव और अंट्रेटिव कम्मुनिकेशन का उप्योग क आइस्थाय रूप से, और इस्थाय रूप से, और बच्चे को समर्थन मिल सके, परिवान की जो सेमा हैं, वो बच्चे को दिया सके, आनि की विसेश परिवाहन, जो भी समदाइक, परिवान कारिक्रम हैं, वो दिया जा सके, और भया, बच्चे को जो भी परिवाहन है, उस कि जो भी जरूते उनको पूरा कर सकते हैं इससे बच्चे में आत्मिस्वास और वे समक्त जीवन की गोड़ता में सुधार होगा तो इस प्रकार से यूनिट वन जो था वो आपका समाप्त हुआ मिलता हूँ या नेक्स्ट वीडियो में बने रहेगा आपके अपने चैनल एक झाल